हेलो एंड welcome दोस्तों, मैं हूं हेमंत और आप सभी देख रहे हैं हमारा YouTube channel golden era education. दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है एज प्रॉब्लम्स, मतलब कि आयु संबंधित प्रश्न। ठीक है दोस्तों दोस्तों अगर आपको प्रीवियस वीडियो देखनी हो तो प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं, साइंस और मैथ्स दोनों मैं पढ़ाता हूँ। ठीक है, तो आप वहाँ जाके देख सकते हैं। और अधिक प्रैक्टिस के लिए ये एक एग्जाम एक ट्रूपर नाम का एक ऐप है, इसको आप इंस्टॉल कर लीजिए और वहाँ पे जाके प्रैक्टिस कीजिए और ज़्यादा क्वेश्चंस की। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों अब करते हैं अपना पहला क्वेश्चन। ये है अपना पहला क्वेश्चन। ठीक है, इसमें क्या दे रखा है दोस्तों, अजय और विजय की आयु का अनुपात तीन अनुपात चार का है और उनकी आयु का योग चौरासी है, तो अजय और विजय की आयु क्या होगी। ठीक है दोस्तों, अब इसमें इसमें अजय और विजय की आयु निकालनी है दोस्तों ना। तो अजय और एक विजय, दो नाम दो दोस्त थे, तो उनकी आयु का रेशियो क्या था, तीन अनुपात चार। ठीक है, तीन अनुपात चार है और उनके आयु का योग कितना है, चौरासी, है ना। योग कितना है जो चौरासी के बराबर है। ठीक है, कोई दिक्कत दोस्तों, चौरासी के बराबर है। तो अब बोल रहा है कि अजय और विजय की आयु निकालनी है, तो ये बिल्कुल सिंपल है दोस्तों, इन दोनों को ऐड कीजिए। ये कितना है, कितना भाग हुआ, सात भाग, वो सात भाग कितने के बराबर है, चौरासी के। ठीक है दोस्तों, कोई दिक्कत इसमें। तो एक भाग कितना होगा इसका, एक भाग बराबर होगा कितना, बारह। ठीक है भाई, सात भाग बराबर कितना है, चौरासी के, तो एक भाग कितना होगा, बारह के। ठीक है दोस्तों, अब एक की आयु मतलब कि अजय की आयु कितनी है, तीन भाग, और विजय की आयु कितनी है, अजय की आयु तीन भाग, विजय की आयु चार भाग। ठीक है, और एक भाग हमने निकाल लिया, कितना है, बारह के बराबर। तो दोस्तों यहाँ से आराम से एक का निकल जाएगा, कितना, तीन भाग, मतलब कि जब एक भाग बारह है तो तीन भाग तीन मल्टीप्लाई बारह। ठीक है, और यहाँ से विजय किया जाएगी, विजय का कितना है, चार भाग। ठीक है दोस्तों, विजय का कितना है, चार भाग, तो चार मल्टीप्लाई बारह। ठीक है, कोई दिक्कत दोस्तों। तो यहाँ से कितना हुआ, छत्तीस वर्ष इसका हो गया, और यहाँ से बारह को चार से मल्टीप्लाई किया तो बारह चौक अड़तालीस वर्ष। ठीक है, आंसर कौन सा हो जाएगा इसमें, ए ऑप्शन, ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत दोस्तों इस क्वेश्चन में, आराम से आप कर लोगे। ठीक है, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा। अब दोस्तों इस क्वेश्चन को देखिए, दस वर्ष पूर्व ए और बी की आयु, मतलब ए की आयु बी की आयु की आधी थी, यदि उनकी वर्तमान आयु का अनुपात तीन अनुपात चार है तो उनकी वर्तमान आयु का योग क्या होगा। ठीक है, अब दोस्तों इसको कैसे करेंगे, वर्तमान मतलब कि ए और दो, ए और बी कोई दो दोस्त है। ठीक है, वर्तमान में मतलब कि प्रेजेंट में प्रेजेंट में प्रेजेंट में एज क्या है इनकी, तीन रेशियो चार है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इनके आगे लगा दो आप एक्स, ठीक है दोस्तों, ताकि आपको सही तरीके से क्वेश्चन समझ में आ जाए, है ना। अब क्या बोल रहा है दोस्तों, मतलब कि दस वर्ष पूर्व, ये तो प्रेजेंट हो गई दोस्तों ना, दस वर्ष पूर्व ए और बी की आयु, मतलब ए की आयु बी की आयु की आधी थी, मतलब कि ए की आयु, ये ए है, इसकी एज बी की एज की आधी थी, ठीक है दोस्तों, इसमें कोई दिक्कत दोस्तों। अब दोस्तों दस वर्ष पूर्व की बात करते हैं, माइनस टेन। अब दोस्तों माइनस टेन वर्ष पूर्व पीछे जाएंगे तो मतलब कि इसकी जो प्रेजेंट एज है दोनों की, ये तीन एक्स और चार एक्स, इनमें से माइनस तो होगी ना दस दस, क्योंकि दोस्तों अगर अपन पिछले की, अपनी पिछली एज को अपन देखते हैं, आयु को, तो उसको अगर अपनी यहाँ से प्रेजेंट आयु से अगर, अगर हम पिछली आयु में जाएंगे तो माइनस करना पड़ेगा दोस्तों, जितनी जितने पिछले पीछे जाएंगे उतनी ही अपन को माइनस करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे तीन एक्स है, तीन एक्स प्रेजेंट में है तो पीछे जाएगा तो तीन एक्स माइनस दस हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अनुपात चार एक्स है, बी की प्रेजेंट में कितनी है, चार एक्स है, तो ये पीछे जाएगा दस साल, तो इसको भी चार एक्स माइनस दस करना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों, कोई दिक्कत दोस्तों इसमें। और दोस्तों जो पीछे वाली आयु है वो कैसे दे रखी है, ए की आयु बी की आयु की आधी दे रखी है, कहने मतलब कि इसमें हम समानुपात लगा देंगे। अगर दोस्तों आपने हमारा अनुपात समानुपात पढ़ा है तो कोई दिक्कत नहीं होगी इस क्वेश्चन में, अनुपात समानुपात से है ना, तो यहाँ पे समानुपात लगा दो दोस्तों ना। और वो कितना है दोस्तों, ए की आयु बी की आयु की आधी है, मतलब कि ए अगर एक, मतलब कि बी अगर दो है तो ए एक होगा, तो मतलब ए और बी के हिसाब से ऐसे रेशियो हो जाएगा इसका, ए, ए और बी का एक रेशियो दो है, मतलब कि ए अगर एक है तो बी कितनी है, दो है, तो ए की आयु बी की आयु की आधी हो गई ना, बी दो है तो ए कितनी हो गई, एक, तो ये आधी हो गई। अब दोस्तों इसमें लगा देंगे अपन क्या, आंतरिक पदों का गुणनफल और बाह्य पदों का गुणनफल, ये तो आप सभी जानते होंगे, ठीक है दोस्तों। तो अब दोस्तों देखो तीन एक्स माइनस दस को मल्टीप्लाई करेंगे कितने से, बाह्य पदों का मल्टीप्लाई दो, यहाँ से, यहाँ से देखिए दोस्तों ना, तीन एक्स माइनस दस को दो से बाह्य पद है ना दोस्तों ना, और आंतरिक पद कौन है, चार एक्स माइनस दस मल्टीप्लाई एक, ठीक है, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे दो से बराबर चार एक्स माइनस दस, ठीक है। अब यहाँ से जब इसको सोल्व करेंगे दोस्तों तो यहाँ से कितना आएगा अपना, ये आएगा अपना छः एक्स, दो को अंदर मल्टीप्लाई कर दो माइनस बीस बराबर चार एक्स माइनस दस तो है ही दोस्तों ये ना, चार एक्स माइनस दस। अब यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालेंगे दोस्तों, चार एक्स को इधर छः एक्स की तरफ भेज दो और बीस को इधर दस की तरफ ले आओ, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ से चार एक्स को इधर भेजेंगे छः एक्स की तरफ, तो यहाँ से क्या होगा, चार एक्स छः एक्स माइनस चार एक्स है ना, ठीक है, बराबर कितना होगा, माइनस दस प्लस इधर बीस इधर आएगा दोस्तों, इधर की साइड, तो ये प्लस में हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से इसको सोल्व करेंगे दोस्तों, उधर दो एक्स बचा, छः एक्स माइनस चार गए तो दो एक्स बचा, और चार माइनस दस में से बीस जाए, बीस जाए, बीस में से अगर माइनस दस घटाएंगे तो दस बचेगा। तो यहाँ से क्या बचेगा दोस्तों, दो एक्स बराबर दस। तो यहाँ से x बराबर कितना होगा दोस्तों, x बराबर होगा दो का भाग दस में देंगे तो पाँच बार, ठीक। तो x बराबर पाँच हो गया। अब बोल रहा है कि दोस्तों उन दोनों की वर्तमान आयु कितनी होगी, है ना। तो वर्तमान आयु कितनी है दोस्तों उनकी, तीन एक्स और चार एक्स। अभी दोनों को ऐड कर देंगे, तीन एक्स और चार एक्स को कितना आएगा दोस्तों, इन दोनों को ऐड करेंगे तो सात एक्स आएगा ना। तो सात एक्स में एक्स की जगह रख दो पाँच, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा दोस्तों, सात मल्टीप्लाई पाँच, ठीक है, कितना आया पैंतीस। तो पैंतीस ईयर उनकी वर्तमान आयु का योग पैंतीस साल हो जाएगा। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। कोई दिक्कत दोस्तों इसमें? चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ये रहा, यदि ए बी तथा सी के वर्तमान आयु का योग नब्बे है, छः वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात एक दो तीन था, तो सी की वर्तमान आयु क्या होगी? अब दोस्तों इसमें भी वैसे ही करेंगे। देखिए ए बी और सी तीन दोस्त हैं, ठीक है, उनकी वर्तमान में जो वर्तमान में आयु कितनी है दोस्तों, वर्तमान में आयु का पता नहीं है दोस्तों हमको ना, वर्तमान में आयु का पता नहीं है क्योंकि बस ओनली उनकी आयु का योग दे रखा है, लेकिन इसमें दे रखा है कि छः वर्ष पहले वाली, तो मतलब कि माइनस छः वर्ष पहले वाली है ना, तो छः वर्ष पहले वाली है तो दोस्तों वो कितनी है अपनी, एक एक रेशियो दो रेशियो तीन है ना। ये कौन सी है दोस्तों, छः वर्ष पहले वाली। तो वर्तमान में चलेंगे दोस्तों तो इनको ऐड करना पड़ेगा सबको, है ना, ठीक है, कोई दिक्कत दोस्तों इसमें? अब देखिए दोस्तों ये हो गई अपनी, अब इसके साथ में लगा दो सबके साथ में x, ठीक है दोस्तों, x लगा दो। अब दोस्तों अगर इसमें से अपन वर्तमान में आएंगे, प्रेजेंट में, मतलब यहाँ लिख देता हूँ मैं पी, पी मतलब कि प्रेजेंट में आएंगे दोस्तों, तो छः साल पहले से हम प्रेजेंट में आते हैं तो छः साल को ऐड करना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। तो x plus six इधर तो, और इधर टू एक्स प्लस सिक्स और इधर थ्री एक्स प्लस सिक्स, ठीक है, छः साल ऐड करनी पड़ेगी ना दोस्तों अगर प्रेजेंट में आएंगे तो, क्योंकि इस टाइम पे मतलब छः साल पहले की तो ये थी दोस्तों ना, ये वाले रेशियो था, ठीक है। अब इससे अगर अपन प्लस छः मतलब कि प्रेजेंट में आएंगे तो प्लस छः करना पड़ेगा दोस्तों, छः साल पहले से छः है ना, ठीक है, तभी तो प्रेजेंट में आएंगे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ से x plus छः और टू एक्स प्लस छः और थ्री एक्स प्लस छः हो गया।
ठीक है, अब इसको ये कितने के बराबर है दोस्तों, यहाँ दे रखा है प्रेजेंट में, वर्तमान में आयु का योग कितना है नब्बे, ये कितने के बराबर है, सबका ऐड करके इसको भी ऐड कर लो और इसको भी ऐड कर लो, पूरे तीनों को ऐड करके कितना है ये नब्बे के बराबर है। कितने के बराबर है, नब्बे के। तो यहाँ से ऐड करेंगे दोस्तों, तो यहाँ से x, दो एक्स और तीन एक्स कितना हुआ दोस्तों, तीन और दो पाँच और एक छः एक्स, तो छः एक्स प्लस छः, छः और ये छः, ये तीनों को छः, तीन, तीनों छः को जोड़ेंगे तो कितना आएगा अठारह। ठीक है, और ये कितने के बराबर है नब्बे के। यहाँ से x की वैल्यू निकालेंगे दोस्तों, छः एक्स बराबर नब्बे माइनस ये अट्ठारह को दू, दूसरी साइड भेज देंगे इधर, तो ये माइनस में हो जाएगा, इधर प्लस है तो इधर से माइनस में आ जाएगा। तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी आएगी दोस्तों, यहाँ से x इसको जब सोल्व करेंगे तो x की वैल्यू कितनी आएगी, अपनी x की वैल्यू आएगी बारह। ठीक है, अभी x की वैल्यू बारह आ गई दोस्तों, तो अब पूछा क्या है कि c की वर्तमान आयु, अब c की वर्तमान आयु कितनी है, तीन एक्स प्लस छः, ये चीज़ क्या है c की वर्तमान आयु, तो c की प्रेजेंट एज है ना, c की प्रेजेंट एज कितनी होगी दोस्तों, c की प्रेजेंट एज होगी छः को मल्टी इनको तीन एक्स प्लस छः, ठीक है, तो यहाँ पे x की जगह रख देंगे क्या बारह, तो तीन मल्टीप्लाई बारह प्लस छः, अब तीन को मल्टीप्लाई किया बारह से कितना हुआ छत्तीस प्लस छः बयालीस, तो ये कितना आ गया अपना आंसर बयालीस। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, कोई दिक्कत इसमें। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ये रहा अपना लास्ट क्वेश्चन। राम श्याम से उतना छोटा है जितना वह महेश से, महेश से बड़ा है। यदि श्याम और महेश की आयु का योग अड़तालीस वर्ष है तो राम की आयु क्या है। ठीक है दोस्तों, ये क्वेश्चन अपन को करना है। अब इसमें क्या दे रखा है दोस्तों, राम, श्याम और महेश तीन दोस्त है दोस्तों, है ना। तो इसमें दे रखा है कि राम श्याम से उतना छोटा है जितना वह महेश से बड़ा है। सपोज महेश की एज एक वर्ष है, ठीक है, मान लो महेश की कितने एक है, ठीक है, तो राम श्याम से उतना छोटा है, तो राम, ये राम श्याम से उतना छोटा है जितना वह महेश से बड़ा है। ठीक है, मान लो महेश से बड़ा है वो एक साल बड़ा है, मतलब कि दो, तो रा, राम श्याम से उतना ही छोटा होगा। अगर ये एक साल इससे बड़ा है तो ये श्याम से एक साल छोटा होगा, तो मतलब श्याम तीन मान लो, ठीक है, तो तीन से ये एक साल छोटा है, श्याम से उतना ही छोटा है और मोहन से उतना ही बड़ा है। ठीक है, मोहन से तो ये प्लस एक है और श्याम से ये माइनस एक है। ठीक है, तो ये बड़ा जितना छोटा है उतना ही बड़ा है। ठीक है, ये चीज़ हो गई। अब बोल रहा है कि श्याम और महेश की आयु का योग, श्याम, इसका श्याम का और महेश की आयु का योग कितना है, अड़तालीस वर्ष है, तो राम की आयु क्या होगी ये पूछा है दोस्तों। ठीक है, अब राम की आयु पूछी है, अगर श्याम और महेश की आयु का योग अड़तालीस वर्ष है। अब दोस्तों श्याम और महेश की आयु का योग अड़तालीस वर्ष है तो इनका अनुपात क्या है, तीन अनुपात एक है। देखिए दोस्तों ये तीन अनुपात एक है श्याम और महेश की, है ना। तो श्याम और महेश की तीन अनुपात एक कितना हुआ दोस्तों, इनका तीन, तीन प्लस एक चार भाग हो गया, चार भाग है ना। ये चार भाग बराबर कितने के है, अड़तालीस वर्ष के। ठीक है दोस्तों, चार भाग, चार भाग कितने के बराबर है, अड़तालीस के। तो एक भाग कितना हुआ, एक भाग चार का भाग दे देंगे अड़तालीस में, कितना हुआ दोस्तों, चार का भाग अड़तालीस में देंगे तो बारह चौके अड़तालीस, तो बारह हो गया। एक भाग कितना हुआ दोस्तों, बारह। और राम का भाग कितना है दोस्तों, दो। यहाँ पे देख रखा है, लिख रखा है दोस्तों, दो भाग है। राम की आयु कितनी है, दो भाग। तो अब यहाँ तो दो भाग है राम की आयु, तो राम की आयु निकला है कि दोस्तों, तो राम की आयु कितनी होगी, राम की एज वो कितनी होगी दोस्तों, जब एक भाग बराबर कितना आ रहा है दोस्तों अपना, बारह आ गया, तो दो भाग बराबर कितना होगा दोस्तों, बारह मल्टीप्लाई दो। ठीक है, जब एक भाग बराबर बारह है तो दो, दो भाग कितनी है, राम की आयु कितनी है, दो भाग, तो वो कितनी होगी, बारह दूने चौबीस। ठीक है दोस्तों, तो ये चौबीस इसका आंसर हो जाएगा। तो चौबीस ईयर कौन सा, ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, I hope दोस्तों आपको सभी को ये क्वेश्चंस समझ में आ गए होंगे। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कमेंट शेयर और ज़रूर करें, वरना अगर अच्छा नहीं लगा हो तो डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों, वो आपकी मर्जी है। हाँ दोस्तों, लेकिन आप कंटिन्यू ऐसे ही बने रहें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक take care and God bless you all, bye.